Hello friends, welcome back to colour of threads. आज की वीडियो में आप सीखेंगे इस Collar kurti ki cutting और स्टिचिंग। और देखिए, अगर हमें Collar kurti बनानी है तो kurti की cutting में ही हमें कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं, जैसे आर्म होल और शोल्डर में। और Collar kurti की सारी डिटेल्स इस वीडियो में मैंने शेयर की है। इस kurti के साथ जो मैंने सलवार वियर की है ये Afghani Salwar है, जिसका वीडियो मैं पहले भी अपने चैनल पर काफ़ी बार अपलोड कर चुकी हूँ। सारे वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो ये मैं विंटर के लिए kurti बना रही हूँ, तो मैंने वुलन फैब्रिक लिया है जिसकी विड्थ है 45 इंच की और 2 मीटर का ये फैब्रिक है क्योंकि इसकी विड्थ ज़्यादा है। अगर नॉर्मल विड्थ का फैब्रिक है तो आप 2.5 मीटर का फैब्रिक ले लें। और एक्सल के लिए पौने तीन। अब जैसे हम नॉर्मल kurti cut करते हैं वैसे ही कपड़े को फोल्ड करेंगे। ये कपड़े की उल्टी साइड है, जो भी हमें मार्किंग करनी है वो उल्टी साइड पर ही करेंगे। और हिप और बस्ट मेजरमेंट में से जो भी आपका हैवियर साइज़ होगा उससे 2 इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक की फोल्डिंग करें। तो यहाँ पर जो मेरा मेजरमेंट है उससे मैंने 2 इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक की इस तरह से फोल्डिंग की है। ऐसे फोल्डिंग करने से आपका फैब्रिक बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाएगा। अब kurti में जितनी हमें बॉटम फोल्डिंग रखनी है उसकी मार्किंग करेंगे। अब फोल्डिंग के बाद चेक कर लें, अगर यहाँ पर कपड़े में टेढ़ है तो उसे पहले कट करके सीधा करें। तो नीचे मैंने बॉटम फोल्डिंग रखी है 1.5 इंच की। अब इस मार्किंग से शुरू करते हुए हम रेडी लेंथ के लिए मार्किंग करेंगे। तो रेडी लेंथ है मेरी kurti की 45 इंच, उसमें हाफ इंच ऐड करेंगे मार्जिन के लिए। तो 45.5 इंच पर मैंने लेंथ की मार्किंग की है। अब यहाँ पर सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब इस लाइन के ऊपर हम शोल्डर की मार्किंग करेंगे। अब यहाँ से वीडियो थोड़ा ध्यान से देखिए, क्योंकि हम Collar kurti बना रहे हैं तो Collar kurti में हमें शोल्डर थोड़ा एक्स्ट्रा लेना पड़ता है। तो स्टैंडर्ड साइज़ होता है स्मॉल और मीडियम साइज़ के लिए 7.5 इंच का, तो मैं मार्क करूँगी 7.5 इंच पर। अगर आप हैवी साइज़ के लिए बना रहे हो, जैसे एक्सल साइज़ की kurti बना रहे हो, तो आप 8 इंच का शोल्डर रखें। तो मेरी kurti का स्मॉल साइज़ है इसलिए मैंने मार्किंग की है 7.5 इंच पर। अब इस मार्किंग पर हम शोल्डर ड्रॉप देंगे 1 इंच का। नॉर्मल kurti पर हम हाफ इंच का शोल्डर ड्रॉप देते हैं, बट जो Collar kurti होती है उसमें हमें 1 इंच का शोल्डर ड्रॉप देना होता है। तो यहाँ पर 1 इंच पर मार्क करेंगे। अब इस मार्किंग को इस लाइन के साथ इस तरह से तिरछा जोड़ेंगे। अब हम आर्म होल के लिए मार्किंग करेंगे। आर्म होल मार्किंग का एक सिंपल सा फॉर्मूला है कि जितना आपने शोल्डर मार्किंग की है उसमें हाफ इंच कम करने के बाद आर्म होल की मार्किंग करें। तो मैंने मार्किंग की है 7.5 इंच पर, तो हाफ इंच कम करने के बाद यहाँ पर मैं आर्म होल की मार्किंग करूँगी 7 इंच पर। अब शोल्डर मार्किंग थी 7.5 इंच की। अब इस लाइन के बिल्कुल सामने हमें 7.5 इंच पर मार्क करना है। अब इस वाली मार्किंग को ऊपर की मार्किंग के साथ सीधा जोड़ें। देखिए, इसी तरह से आपने Collar kurti के लिए शोल्डर और आर्म होल की मार्किंग करनी है। आप शोल्डर से नीचे की तरफ वेस्ट लाइन के लिए मार्क करेंगे 15 इंच पर और हिप लाइन के लिए हमने मार्क किया है 21 इंच पर।
अब इन मार्किंग के ऊपर सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरह से। अब बाकी की जो भी मार्किंग हम करेंगे, जैसे हम नॉर्मल kurti के ऊपर करते हैं बिल्कुल वैसे ही मार्किंग करेंगे। तो बस्ट मेजरमेंट के लिए जो भी आपका वन फोर्थ पार्ट होगा उसकी मार्किंग करें। वेस्ट लाइन के ऊपर भी वेस्ट मेजरमेंट का वन फोर्थ पार्ट मार्क कर लेंगे। अब हिप लाइन के ऊपर भी जो भी आपका मेजरमेंट होगा उसका चौथा भाग यहाँ पर मार्क कर लें। अब इन मार्किंग को इस तरह से मिला देंगे जैसे नॉर्मल kurti के ऊपर हम मार्किंग करते हैं। अब kurti के अंदर जितना आपको स्टिचिंग मार्जिन रखना है उसकी मार्किंग कर लेंगे। मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन रखा है 1.5 इंच का। अब घेर की मार्किंग के लिए जो भी आपका हिप मेजरमेंट है वो सेम मार्किंग आपने घेर के ऊपर कर लेनी है, या फिर आप एक्स्ट्रा हाफ इंच रख सकते हैं। अब बॉटम मार्किंग को हिप लाइन के साथ इस तरह से मिला दें। और स्लिट फोल्डिंग के लिए भी मैंने 1.5 इंच का मार्जिन लिया है। अब फ्रंट आर्म होल की गुलाई देंगे। फ्रंट आर्म होल से पौन इंच बाहर की तरफ बैक आर्म होल की गुलाई दी है। तो ये फ्रंट पैनल की मार्किंग बिल्कुल कंप्लीट है। अब इसे कट कर देंगे। फ्रंट पैनल के बाद अब बैक पैनल को कट करेंगे। इसके लिए साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और फैब्रिक की विड्थ काफ़ी ज़्यादा थी इसलिए दोनों पल्ले मेरे विड्थ में से निकल आए हैं। तो फोल्डिंग के ऊपर हमें फ्रंट पैनल को सेट करना है और फ्रंट पैनल को फोल्डिंग के एक इंच नीचे की तरफ इस तरह से रखें, क्योंकि जो बैक का पल्ला होगा वो हमें एक इंच एक्स्ट्रा रखना है। तो इसी तरह से आपने फ्रंट पैनल को सेट करना है। अब बैक पैनल के लिए फ्रंट पैनल से एक इंच ऊपर की तरफ मार्क करेंगे। इस मार्किंग से इस तरह से सीधी लाइन खींच दें। अब आर्म होल लाइन को इस तरह से ऊपर की तरफ मिला दें। अब जैसे फ्रंट पैनल के ऊपर हमने वन इंच का ड्रॉप दिया था, बिल्कुल वैसे ही बैक पल्ले के ऊपर भी वन इंच का ड्रॉप के लिए मार्क करेंगे। अब इस मार्किंग को ऊपर की लाइन के साथ इस तरह से तिरछा जोड़ेंगे। अगर आप इस तरह से मार्किंग करोगे तो कॉलर लगने के बाद शोल्डर लाइन से आपकी kurti बिल्कुल भी खिंचेगी नहीं, बिल्कुल परफेक्ट आपकी kurti रेडी होगी। तो बैक पैनल की भी मार्किंग कंप्लीट है, अब इसे कट कर देंगे। अब फ्रंट आर्म होल की कटिंग देने के लिए बैक पैनल को साइड में कर देंगे और जो हमने फ्रंट आर्म होल की मार्किंग की थी उसे कट कर दें। तो kurti की cutting कंप्लीट होने के बाद अब कॉलर के लिए नेक की कटिंग करेंगे। तो नेक विड्थ लेंगे स्मॉल टू मीडियम साइज़ के लिए पौने तीन इंच। अगर एल साइज़ की kurti है तो नेक विड्थ लें थ्री इंच, अगर एक्सेल साइज़ की kurti है तो नेक विड्थ लें सवा तीन। तो मेरी kurti है स्मॉल साइज़ की, इसलिए मैंने पौने तीन इंच पर नेक की विड्थ ली है। अब हम कॉलर के लिए बैक पैनल के ऊपर नेक की गोलाई देंगे। ये गोलाई हमें देनी है एक इंच की और सभी साइज़ के लिए ये गोलाई आपने वन इंच पर ही देनी है। अब इस मार्किंग पर बैक नेक को कट कर दें।
अब फ्रंट नेक की मार्किंग करेंगे। कॉलर के लिए फ्रंट नेक रखेंगे थ्री इंच। अब नेक पर इस तरह से गुलाई दें। स्मॉल टू मीडियम साइज़ के लिए आप थ्री इंच पर मार्क करें और एक्सल साइज़ के लिए थ्री पॉइंट फाइव इंच पर नेक की गुलाई देंगे। तो kurti ki cutting बिल्कुल कंप्लीट है। अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें कॉलर रेडी करना है। इसके लिए फ्रंट पैनल को लेंगे। फ्रंट पैनल पर हम सेंटर कट रेडी करेंगे। सेंटर कट के लिए इस पर हमें मार्किंग करनी है। इस तरह से शोल्डर से हाफ इंच ऊपर की तरफ छोड़ के एट इंच पर मार्क करेंगे। एक्सल साइज़ के लिए एट पॉइंट फाइव इंच पर मार्क करें। अब यहाँ पर सेंटर मार्किंग करें। अब इसे ओपन करेंगे। अब जो हमने ये सेंटर मार्किंग की है, इस पर हमें सेंटर कट रेडी करना है। तो कट रेडी करने के लिए एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई है टेन बाई टेन इंच। और फैब्रिक की रॉन्ग साइड पर हमें इस तरह से फ्यूज़ पेपर को पेस्ट कर लेना है और फैब्रिक के सेंटर में इस तरह से सेंटर मार्किंग कर दें। अब kurti की जो राइट साइड है उसे राइट साइड के फैब्रिक के ऊपर रखेंगे। इस तरह से शोल्डर से बिल्कुल फैब्रिक को बराबर रखें और सेंटर मार्किंग के साथ सेंटर मार्किंग मैच करनी चाहिए। अब यहाँ पर पिन लगा के फैब्रिक को सिक्योर कर दें। अब बाकी की स्टिचिंग हम मशीन पर देखेंगे। अब जो हमने ये सेंटर मार्किंग की है, सेंटर मार्किंग से सिंगल फुट का मार्जिन रखते हुए इस मार्किंग के दोनों तरफ हमें इस तरह से स्टिच करना है। और जहाँ पर हमने कट के लिए मार्किंग की थी वहाँ तक स्टिच को लेके जाएंगे। अब यहाँ से टर्न करते हुए मार्किंग के साथ साथ स्टिच कर दें। अब इसे सेंटर में से कट करेंगे और कट बिल्कुल ध्यान से लगाना क्योंकि ज़्यादा मार्जिन हमने नहीं रखा है स्टिच में। और कट लगने के बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड कर देंगे। फोल्डिंग होने के बाद इसे अच्छे से प्रेस करें। अब कट के साथ साथ इस तरह से हमें टॉप स्टिच करना है। अब नेक की जो खुली वाली साइड है यहाँ पर भी स्टिच करेंगे। इसी तरह से दूसरी साइड पर भी स्टिच कर दें। स्टिच लगने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर देंगे। इसके बाद जो नेक की फोल्डिंग में हमने फैब्रिक यूज़ किया है उसे इस तरह से ग्लास शेप में रखेंगे और बाकी के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। कटिंग के बाद इस फैब्रिक को इस तरह से हाफ इंच फोल्ड करते हुए यहाँ पर स्टिच कर देंगे ताकि नेक की फिनिशिंग ख़राब ना हो। ये देखिए, स्टिच लगने के बाद बाद में यहाँ पर तुरपाई करेंगे। kurti की नेक पर मुझे थोड़ी सी डिज़ाइनिंग करनी है। इसके लिए kurti के राइट साइड पर मैंने मार्किंग कर रखी है। तो शोल्डर से नीचे की तरफ मैंने लेंथ में मार्किंग की है फिफ्टीन इंच पर। अब ये जो मार्किंग मैंने की है सेंटर में से मैंने टू पॉइंट फाइव इंच का गैप रखा है। इस मार्किंग के ऊपर मैं ये वाली लेस अटैच करूँगी, तो इसे मैं इस तरह से मार्किंग के ऊपर रखते हुए अटैच कर लूँगी।
और फ्रेंड्स, वीडियो देखने के बाद अगर वीडियो आपको पसंद आती है या थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी मेरी नई वीडियो आए सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। लेस की विड्थ ज़्यादा है इसलिए स्टिच को डबल करेंगे। अब शोल्डर अटैच करेंगे, इसके लिए मैंने बैक पैनल को लिया है। ये कपड़े की सीधी वाली साइड है। अब इसके ऊपर फ्रंट पैनल को रखेंगे और दोनों पैनल्स बराबर करने के बाद इस पर शोल्डर स्टिच कर दें। शोल्डर स्टिचिंग के बाद अब इस पर हमें कॉलर रेडी करना है। तो कॉलर रेडी करने से पहले हमें चेक करना है हमारे नेक की गोलाई कितनी आ रही है। तो नेक की गोलाई मेजर करने के लिए kurti को इस तरह से हमें फोल्ड करना है। फोल्डिंग को शोल्डर और नेक से इस तरह से बराबर करते हुए रखेंगे। इस तरह से अच्छे से फोल्डिंग करने के बाद बैक नेक के ऊपर सेंटर मार्किंग करेंगे। अब फ्रंट नेक से इस तरह से मेजरमेंट टेप को नेक की गोलाई के साथ साथ घुमाते हुए नेक की गोलाई को मेजर करेंगे। तो मेरी नेक की गोलाई आई है 7.5 इंच की, तो 7.5 इंच का हमें कॉलर रेडी करना है। अब हम Collar ki cutting और स्टिचिंग देखेंगे। कॉलर कट करने के लिए मैंने फ्यूज़ पेपर लिया है, जिसे हमने डबल फोल्ड कर लिया है। डबल फोल्डिंग के बाद बंद वाली साइड पर हमें पौने तीन इंच पर मार्क करना है, क्योंकि नेक विड्थ हमने ली थी पौने तीन इंच, तो जितनी आपने नेक विड्थ ली है उतनी यहाँ पर मार्किंग करें। अब इस मार्किंग पर 1.5 इंच पर मार्क करेंगे इस तरह से। यहाँ पर सीधी लाइन ड्रॉ कर दें। अब हमें जितना कॉलर रेडी करना है उसकी मार्किंग करेंगे। तो मेरा कॉलर रेडी होगा 7.5 इंच पर। इस तरह से 7.5 इंच पर हमें मार्क करना है। अब इस मार्किंग को इस मार्किंग तक इस तरह से गुलाई देते हुए जोड़ेंगे। यहाँ से कॉलर की चौड़ाई रखेंगे 3.5 इंच। यहाँ पर सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। इस लाइन को भी ऊपर वाली लाइन के साथ जोड़ दें। अब यहाँ से हाफ इंच कॉलर बाहर की तरफ निकालेंगे, तो यहाँ पर इस तरह से हमें तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है। अब यहाँ से हल्की सी गुलाई के साथ शुरू करते हुए यहाँ पर मार्किंग को मिला देंगे। तो कॉलर की मार्किंग बिल्कुल कंप्लीट है। अब इसे कट कर देंगे। अब कटिंग के बाद देखिए, ये कॉलर की ऊपर वाली साइड है और ये कॉलर की नीचे वाली साइड है, जिसे हम kurti के साथ अटैच करेंगे। अब कॉलर को फैब्रिक के ऊपर पेस्ट करने के लिए दो फैब्रिक पीस लेंगे। फैब्रिक की उल्टी साइड पर कॉलर को इस तरह से रखते हुए प्रेस लगा के इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्टिंग के बाद नीचे वाली साइड से हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए बाकी के एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे इस तरह से।
कटिंग के बाद इस हाफ इंच के एक्स्ट्रा फैब्रिक को इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए रफली स्टिच कर देंगे। और ये जो स्टिच हमने लगाई है इसे कॉलर रेडी होने के बाद हमें रिमूव करना है, इसलिए मोटे बखिए से आपने ये स्टिच लगानी है। अब एक और फैब्रिक पीस लेंगे, ये कपड़े की सीधी साइड है, इसके ऊपर कॉलर को इस तरह से रखेंगे। अब यहाँ से शुरू करते हुए यहाँ तक स्टिच करेंगे। स्टिचिंग के बाद हाफ इंच का फैब्रिक मार्जिन छोड़ के बाकी के एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दें। अब जिस साइड पर हमने स्टिच किया था वहाँ पर इस तरह से छोटे छोटे नॉचेस लगा दें। अब कॉलर को पलट के सीधा करेंगे और कॉर्नर को अच्छे से बाहर की तरफ निकालें। कॉलर को अच्छे से पलटने के बाद इसे आयरन करके इस तरह से रेडी कर लें। अब कॉलर को इस तरह से डबल फोल्ड करके इस पर सेंटर मार्किंग करेंगे। तो ये कॉलर हमारा अटैच होने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब इसे kurti के साथ अटैच करेंगे। kurti के बैक पार्ट पर हमने सेंटर मार्किंग की थी। अब कॉलर पर जो हमने सेंटर मार्किंग की थी, सेंटर मार्किंग के साथ सेंटर मार्किंग को इस तरह से जोड़ते हुए इसे पिन के साथ सिक्योर कर दें। अब हम सेंटर से शुरू करते हुए हाफ कॉलर को अटैच करेंगे और दूसरी साइड से बाकी के हाफ कॉलर को अटैच कर लेंगे। तो सेंटर मार्किंग से मैंने स्टिच करना शुरू किया है और कॉलर पर हमने हाफ इंच का जो फैब्रिक मार्जिन छोड़ा था, बस उतने मार्जिन को लेते हुए हमें कॉलर को स्टिच करना है। अब दूसरी साइड से बाकी के हाफ कॉलर को अटैच करना शुरू करेंगे। और जब भी आप कॉलर को स्टिच करें तो ध्यान रखें कॉलर या kurti को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, जिससे आपका कॉलर छोटा या बड़ा हो सकता है। तो बिल्कुल हल्के हाथों के साथ इसे स्टिच करना है। तो एक साइड पर हमने स्टिच कर दिया है। अब कॉलर को इस तरह बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे अंदर की तरफ अच्छे से फोल्ड करते हुए हमें कॉलर को इस तरह से स्टिच करना है। तो कॉलर के ऊपर जो हमने पहले स्टिच लगाया था उस स्टिच को कवर करते हुए हमें कॉलर के ऊपर ये वाला स्टिच करना है। तो ये देखिए स्टिच लगने के बाद ये है हमारे कॉलर का फाइनल लुक। बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका है Collar ki cutting और स्टिचिंग का। अब बाकी की kurti रेडी करने के लिए kurti पर हमें फिटिंग की सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मुझे एक साइड पर पॉकेट भी अटैच करनी है। अगर आप पॉकेट अटैच नहीं करना चाहते तो सिंपल यहाँ पर फिटिंग की सिलाई कर दें। तो मैं इस kurti पर एक साइड पर पॉकेट अटैच करूँगी। पॉकेट किस तरह से हम कटिंग और स्टिचिंग करेंगे उसका वीडियो मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो मुझे राइट साइड पर पॉकेट लगानी है, तो राइट साइड पर मैं मार्क करूँगी। तो हिप लाइन से 1.5 इंच पर हम इस तरह से मार्क करेंगे। अब इस मार्किंग से 6 इंच ऊपर की तरफ पॉकेट की ओपनिंग के लिए मार्क करेंगे। तो सभी साइज़ में आपने इसी तरह से मार्किंग कर लेनी है।
और पॉकेट को रेडी करके kurti के साथ कैसे जोड़ेंगे, इसका वीडियो जो मैंने लिंक दिया है वहाँ पर क्लिक करके आप सीख सकती हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैंने ऐड नहीं किया है किस तरह से पॉकेट लगानी है। तो ये देखिए पॉकेट हमने अटैच कर दी है और पॉकेट वाली वीडियो ना ज़रूर देख लेना, क्योंकि बहुत ही आसान तरीका बताया है पॉकेट को रेडी करके kurti के साथ जोड़ने का। और एक ही बार वीडियो को देखने से आप अच्छे से पॉकेट लगाना सीख जाएंगे। और साइड फिटिंग और पॉकेट लगने के बाद अब हम स्लिट की फोल्डिंग करेंगे। तो इसकी स्लिट हमें नॉर्मली करनी है, जिस तरह से हम नॉर्मल kurti की डबल फोल्डिंग करते हुए स्टिच करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से इसे फोल्ड करेंगे। और बॉटम साइड से हमने जो फोल्डिंग के लिए एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ा था उसे भी इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमने स्लिट फोल्डिंग कर दी है। अब हम स्लीव की कटिंग और स्टिचिंग देखेंगे। स्लीव कट करने के लिए कपड़े को चार फोल्ड कर लेंगे। अब बॉटम साइड से जितना हमें फोल्ड करना है उसकी मार्किंग करेंगे। तो मैंने मार्किंग की है 1.5 इंच पर। अब इस मार्किंग से जितनी आपको रेडी लेंथ रखनी है उसकी मार्किंग करेंगे। तो 21 इंच पर मैंने मार्क करा है। रेडी लेंथ होगी 20 इंच। फोल्डेड साइड से 3 इंच पर मार्क करें और ओपन वाली साइड पर 3.5 इंच पर मार्क करेंगे। अब आर्म राउंड की मार्किंग करेंगे और चेस्ट मेजरमेंट से आप पौन इंच कम करके मार्किंग करोगे तो आपका आर्म होल बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। अब यहाँ पर आर्म राउंड की गुलाई देंगे इस तरह से। स्लीव की लूजिंग रखी है मैंने 4.5 इंच की। एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है 1 इंच का। अब इस मार्किंग को बॉटम मार्किंग के साथ जोड़ देंगे। साइड से 1 इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। फ्रंट आर्म होल के लिए हाफ इंच अंदर की तरफ इस तरह से मार्किंग कर ले। मार्किंग कंप्लीट होने के बाद इसे कट कर देंगे। अब फ्रंट आर्म होल की गुलाई देने के लिए स्लीव को इस तरह से ओपन करेंगे। अब मार्किंग के ऊपर हमें इसे कट कर देना है। अब बॉटम साइड से चाहे आप सिंपल फोल्ड करें, पर मुझे यहाँ पर लेस लगानी है तो इस तरह से मैं इसे अटैच कर दूँगी। और लेस लगाने के बाद स्लीव को इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर फिटिंग की सिलाई दे के स्लीव को रेडी कर दें। तो इस तरह से मैंने दोनों स्लीव्स को रेडी कर दिया है। अब मैं आपको एक स्लीव अटैच करना सिखाऊंगी और उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप दूसरी स्लीव को भी अटैच कर लें। स्लीव अटैच करने के लिए स्लीव को हमने सीधा रखना है और kurti को उल्टा। अब जब भी आप पहली स्लीव को अटैच करें तो आपने ध्यान देना है, स्लीव को इस तरह से kurti के ऊपर रख के देखें। अब देखिए जो फ्रंट आर्म राउंड है वो इस तरह से ऊपर की तरफ आना चाहिए और इस तरह से स्लीव रखने के बाद स्लीव और kurti का आर्म होल आमने सामने आ रहा है तो ये स्लीव इसी की तरफ ही अटैच होगी। अब इस स्लीव को आर्म राउंड के बीच में सेट कर लें। Kurti और स्लीव की स्टिचिंग को बिल्कुल बराबर कर लेंगे। अब यहाँ पर हाफ इंच का स्टिचिंग मार्जिन लेते हुए स्लीव को अटैच कर दें और बिल्कुल इसी तरह से दूसरी स्लीव को भी अटैच करके kurti को रेडी कर देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।